नवस्कार बिहारी निउस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ नेया और इसी के साथ करते हैं बोलेटिन का अगाज और सबसे पहले नज़र डालते हैं सुर्ख्यों पर बिहार में जमीन सर्वी में तेजी 38 लाख रहयतों ने जमा किये दस्तावेज राजस्वेम खुमी सुधार मंतरी डॉक्टर दिलीप कुमार जैसवाल ने दी जानकारी बिहार के स्कुलों में जल सुरोगी 6000 से अधिक पदों पर बाली सिक्षा विभाग में भेजी रिक्तिया बाल साइक सिक्षकों की सेलरी होगी 16500 रुपए बिहार में अबेटियम से होगी इस्टाम की बिकरी पटना में लगेगी देश की पहली मसीन आम लोगों को मिलेगी काफी सहूलियत राजी के सभी पर खंडों और पंचायतों में बनाये जाएंगे खेल मैदान और रणिंग ट्रैक मुख्य सचीव अमरित लाल मिडा ने विभाग को दिया आदिस बैडमिंटन और बॉली वोल कोट भी बनाये जाएंगे ब्यार में इंजिनेरिंग सिक्षकों का होगा कौसल विकास 2671 पदों पर होगी भरती तकनीकी सिक्षा मंतरी सुमीत कुमार सिंग ने दी जानकारी अब खबरे बिस्तार से ब्यार में उच मादमिक विद्यालियों में 6421 नय विद्याली सहायकों की न्यूक्ति की जा रही है इन्हें हर महीने 16500 रुपए का वेतन दिया जाएगा जिसमें वार्सिक वेतन विरिधी 500 रुपए की होगी सिक्षा मिभाग ने इन पदों की स्रीजन की जानकारी महा खकार को बेजदी है ये न्यूक्ति राज की राज की कृत माधमिक और उच्च माधमिक विद्यालियों में लिपिक और अनुस्यवक की मरलसील पदों को परत्यपित करने के लिए की गई है अगर हम बात करें बिभिन जिलो की तो पट्टा में 210 मुझपरपूर में 305 और प के बाद संबंदित नियोजन इकाई को सूचना उपलब्द करवाई जाएगी ब्यार में अब जल्दी ATM की तरह मसीनों से ये स्टांप मिलेंगे जिससे आम लोगों को सुविदा मिलेगी ये जानकारी उत्पाद उमद्द निसीत बिभाग के सची उबिनूत सिंग गुंज दिया जाएगा राजसरकार की योजना फिजिकल एस्टांप को हटा कर पूरी तरह से इस्टांप परनाली को लागू करने की है इस पहल के तहत बिहार देश का पहला राज्य बनेगा जा एटिम जैसी वेडिंग मसीनों से एस्टांप की बिक्री सुरु होगी वर्तमान में ये एस्टांप की बिक्री को ऑप्रेटिब बैंकों के माधियम से की जा रही है सचीव गुंज्याल ने बताया कि आमचन की सुविदा के लिए एक हजार रुपए के निया एक एस्टांप की बिक्री फ्रांकिंग मसीन के जरिये हो रही है इसके अलवा हाई कोट और 40 विव कि अपर मुख्य सचीव परतिया अमरित ने वेडियो कंफरिंसिंग के माधियम से गंगा नदी के किनारे इस्तित जिलो के डेम के साथ समेक शाबा ठकी ब्यार के बारत जिलो बकसर भोजपूर सारन वैसाली पर्टना समस्तिपूर बेगु सराय लखी सराय मुंगीर खगड अपर मुख्य सचीव ने राहत कारियों में तेजी लाने और विसे इसकर बच्चों, बुजर्गों और गर्भावती महिलाओं की सुरक्षा पर जोड़ दिया बार परभावी छेतरों में राहत काम के लिए 1350 नावे और 17 बोट एमबुलेंस का संचालन किया जा रहा है जल पर सरकार ग्रामेड छेतरों में खेलों को बढ़ावा देने के लिए एक नई यूजना पर काम कर रही है मुक्य सचीव अमरितलाल मेडा ने महात्मा गादी राश्टी ग्रामेड रोजगार गारांटी अधिनियम के तर्थ सभी परखंडों और पंचायतों में खेल मैदान और रनिंग ट्रैक बनाने का आदिस दिया है हर खेल वादान में बैडमिंटर और बॉलिबोल कोट जैसे बुनियादी सुविधाय उपलब्द कराई जाएंगी विसेश रुप से सेना और सिपाही भरती की तयारी कर रहे है युवाओ के लिए हाई जंप, लॉंग जंप औ और उची कुद के लिए अस्थान बनाये जाएंगे जिससे वे अपनी शारीरिक तयारी को और बेहतर बना सकेंगे। मुक्य सचिव ने इस यूजना के कारियनौन में सिक्षा और खेल में भागो को श्रामिल करने का भी नर्देश दिया है। करने के लिए सरकार ने कई योजनाये बनाई है। मंत्री ने ये भी असपश्ट किया कि सिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए 2671 पदों पर भरती की जाएंगे। पिछले दो वर्सों में इंजिनियरिंग में 1458 और पॉल्टेकनिक संस्थानों में 727 सिक्षकों की नियुक चित किया गया है और ये सिर्फ सुरुवात है। राजसरकार ने संस्थानों की बुन्यादी ढाची को मजबूत बनाने के लिए आवस्य सुमिधाओं और परियोग श्रालाओं का विकास भी किया जा रहा है। 12 सितंबर में भी गर्मी का परकूप जारी है प्रदीश की विविन हिस्सों में तापमान 49 डिग्री सेल्सिस के पार चला गया है जिससे लोगों का घर से निकल ला बेहद मुस्किल हो रहा है। सुमवार के अगर बात करें तो बेगुस सराय ने 49.5 डिग्री सेल्सिस के साथ सबसे गर्म जिला बनने का रिकॉर्ड बनाया। पत्ना का अधिक्तमता 5-36 डिग्री सेल्सिस रिकॉर्ड किया गया जबकि बाका में थोड़ी गिरावट देखी गई। इसी कड़ी में गर्मी से बचने के लिए लोगों को सावधानी बरतनी की सला दे जा रही है। राज्य के राजस्वय भूमी सुधार मंतरी डॉक्टर दिलिप कुमार जैसवाल ने बिति दिन पत्रिकारों से बातचीत में भरोसा दिलाया है कि सरकार बिसेस भूमी सर्विक्चर से जुड़ी समस्याओं को हल करने के लिए रहयतों की दरवाजे तक जाएगे। उन्होंने कहा कि लोग बेफिक्र रहें और आकरण अंचल कारियालों की चकर न लगाए क्योंकि सभी जरूरी कागजात ओनलाइन ही उपलब्ध हैं। बिहार के मेडिकल कॉलेजों में 85% सेटों के लिए हुए पहले चरण के नवांकन को रद कर दिया गया है। विंडो आज से लेकर 25 सितंबर तक खुली रहेगी। करोड रुपए समों में फसा है। ब्यार में भी 33,000 निवेसकों के करीब 410 करोड रुपए फसे हैं। हाली में सरकार ने निवेसकों के मदद के लिए एक बड़ा फैसला लिया है। पहले ज़ा कुछ निवेसकों को 10,000 रुपए की आंशिक वापसी की गई थी। अब इस रासी को बढ़ा कर 50,000 रुपए करने का निड़न लिया गया है। निवेसक अपसी आर्सी सहारा रिफंड पोटल पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसी वीच सुप्रिम कोट ने सहारा समू को अपने सिर्श अधिकारियों और समपतियों की जानकारी देने का रदिश दिया है। कोट ने कहा कि सहारा समू को ऐसी समपतियों की सुची पेस करनी होगी जिन्हें बेच कर 10,000 करोर रुपए जुटाए जा सकते हैं। सुप्रिम कोट ने ये भी कहा है कि इन समपतियों को बेज कर मिलने वाली रकम से भी सहारा रिफंड खाते में जमा की जाएगी इसके बाद निवेसकों को उनका पैसा वापस किया जाएगा। इसके बाद जन्वारी से इन दस्तवेजों की जाज सुरू हो जाएगी बतादे कि रोहतास जिले में सबसे अधीक 2,75,000 दस्तवेज ऑनलाइन अपलोड किये गये हैं। जिसमें 38,000,000 रहियतों ने आप तक अपना बेवराज जमा कर दिया है। बिहार के दर्भंगा जिले के शुभन में परस्तावित एमस अस्पताल के नर्मार का जिम्मा किंदर सरकार ने HSCC के इंडिया लामेटीट को स्वापा है इस परियोजना की लागत 1261 करोड रुपए है और इसका नर्मार काम जल्द ही सुरू होगा। दर्भंगा में 188 एकड़ भूमी पर बनने वाले इस अस्पताल का नर्मार काम 36 महीने में पूरा हो सकेगा। किंदरी स्वास मंतरी जेपी नडड़ा ने घोसना की है कि अगले महीने यानिकी अक्टूबर में परधान मंतरी नरेंद्र मोदी इस अस्पताल की नियू रखेंगे एम्स के निर्मार से नकिवल छेत्र का विकास होगा बलकि अस्थानी लोगों के लिए रोजगार की नए बिहार और जारकंड के बीच विभाजन के बाद से कई विती दायित तो लंबित हैं राजसरकार ने सभी विभागों से रिपोर्ट मांगी है ताकि पेंसन संबंधी मामलों का समाधान हो सकें वर्स 2000 में बिहार से जारकंड की अलग होने के बाद सरकारी करमचारियों और प पेंसन पेमेंट और की जानकारी एकत्र की जारकंड पर बिहार की 847 करोर रुपाई की देंदारी है मुक्य सचीव अस्तर पर रिपोर्ट की समेक्षा के बाद जारकंड सरकार के साथ चर्चा की जाएगी और किंद्रे ग्री मंत्राली की सयोग से अंतिम निर्णाय लिया जाएगा इडिने बिहार के IAS अधिकारी संजीव हंस और पुर्विदायक गुलाब यादों के खिलाब 2002 के धन शुधन निवारन अधियनियम के तहत परवर्तर मामला सूचना रिपोर्ट ECIR दर्च की है ये कार्रवाई BCS सर्थकर्ता IK FIR के अधार पर की गई है जिसमें पर अवैद संपती अरजित करने का आरोप लगाया गया है 1997 वैश की IAS अधिकारी संजीव हंस जो पहले ब्यार राज्य पावर होल्डिंग कंपनी लेमिटेट के परमुक्त है उनको ED की जाज के बाद समानी परश्रासन व्यभाग में अस्थांतरित किया गया है जानकारी क संजीव हंस के परिवार और ब्यापारीक साज़दारों ने करोड की संपती जुटाई है जो अब जांच का बिसय बना हुआ है और ब्यार की मुक्यमंत्री का कटियार दौरा है बतादे की कटियार में सुवे के मुक्यमंत्री ने तिसको बार 26 सितंबर को जाएंगे और इसके लिए जो हाँ पित तयार्या जोरो सोरो से चल रही है इस दोरान वे कटिहार महिला ITI कॉलेज के नए हाइटीक परसिक्षड किंद्र का उधगाटन करने वाले हैं जिससे सिवांचल छितर की बेटियों को तकनीकी सिक्षा का लाब मिल पाएगा पुरो डिप्टी सीम और कटिहार नगर बधायक तारा किसोर परसाद ने महिला ITI किंद्र में कारिक्रम की तयारियों का जाय जालिया है मुक्यमंत्री की इस यात्रा से कटिहार में विकास की नई रफ्तार सुर्व होने के उमीद है आज हम आपको याद दिलाएंगे एक इतहासिक दिन का एक इतहासिक पल को 24 सितंबर 2007 आज ही के दिन जब भारत ने T20 किरकेट में अपना पहला वर्ल्ड कप जिता था इस टुनामेंट का फाइनल मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच खेला गया जो किरकेट प्रेम्यू के लिए एक ड्रीम फाइनल था जो हंसबर्ग के निउ वाडन्स एस्टेडियम में खेले गया है इस रुमांचिक मैंच में महंदर सिंग धोनी की अगवाई में टीम इंडिया ने पाकिस्तान को हरा कर इतिहास रच दिया था ये जेत महंदर सिंग धोनी के लिए एक नए यूप की सुरवात थी बता दे केवल T20 वर्ल्ड कप भी नहीं बलकी वन डे वर्ल्ड कप 2011 और चांपियंस ट्रोफी 2013 भी जीती जिसे वे इतियास के पहले कप्तान बन गए जिन्नोंने ICC की तीनों ट्रोफिया अपने नाम की बेते दिन हमारे द्वारा पूँछे गए सवाल का जवाब आप मीशसे बहुत लोगों नै हमारे कमेंट वॉक सेक्सन में लेकर दिया है जिन्नों ने हमारी द्वारा पूप्छे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है इसी के साथ बढ़ते हैं आज की सवाल क्यों और आज का सवाल है आपके लिए दोस्ती का मतलब क्या है आप अपना जवाब हमें अमारी कमेंट सेक्षन में लिख के जरूर बताएगा आज के लिए इतना ही बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखने के लिए आप देखते रहें बिहारी नूज और साथ अगर आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल क को सब्सक्राइब करिए और अगर आप फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो लाइक और फालो जरूर करें धन्यवाद